Good morning dear students. Today we shall continue with the last topic of the first chapter, that is modern and contemporary history main characteristics. आधुनिक व समकालीन इतिहास की मुख्य विशेषताएं क्या-क्या हैं उसके विषय में हम विस्तार से बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं age of science and technology की, जो कि पहली महत्वपूर्ण विशेषता आधुनिक और समकालीन इतिहास की मानी जाती है। डियर स्टूडेंट्स, आपने सभी ने पढ़ा है कि 18वीं शताब्दी के पश्चात यूरोप में इंडस्ट्रियलाइजेशन प्रारंभ हो चुका था और इंडस्ट्रियलाइजेशन के पीछे महत्वपूर्ण कारण जो है वो कई वैज्ञानिक आविष्कार थे। 19वीं और 20वीं शताब्दी में कई ऐसे आविष्कार हुए जिसने transportation, communication, biotechnology, robotics, health के साथ साथ मानवीय जीवन के विभिन्न पहलुओं को प्रभावित किया। अर्थात साइंस और टेक्नोलॉजी के माध्यम से मानव जीवन को और भी सरल बनाया गया। उन एप्लीकेशंस को मानवीय जीवन को आसान बनाने के लिए प्रयोग किया गया। साथ में जो इससे पूर्व धर्म का अत्यधिक प्रभाव था वो साइंस और टेक्नोलॉजी के माध्यम से उस प्रभाव को काफ़ी कम कर दिया गया था। अर्थात यह भी एक महत्वपूर्ण विशेषता जो है वो साइंस एंड टेक्नोलॉजी की रही कि उसने धर्म के प्रभाव को काफ़ी कम करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, इसलिए इसे समकालीन व आधुनिक इतिहास की एक विशेषता मानी गई है। दूसरा है अलायंस फॉर्मेशन यानी गुटबंदी जिसको आप कहते हैं। यूरोप के अंदर और विश्व के अन्य महाद्वीपों के अंदर जैसे जैसे औद्योगिकरण के कारण पूंजीवादी व्यवस्था और साम्राज्यवादी व्यवस्था का विकास हुआ, उसी तरह से अपनी सीमाओं को सुरक्षित करने के लिए, अपने हितों को सुरक्षित करने के लिए विभिन्न अलायंस जो है वो यूरोप के अंदर जो बनाए गए थे। यूरोप के साथ साथ यह प्रभाव धीरे धीरे अन्य महाद्वीपों में भी फैलता चला गया, जिसके कारण यहाँ पर नाटो का नाम आपने सुना होगा, सीटो है, सेंटो है, वार्सो पैक्ट है, नाम है, सार्क है, जी ट्वेंटी है, जी फाइव है, यूरोपियन यूनियन है। इस प्रकार की कई अलायंसेज जो है वो समकालीन इतिहास में अस्तित्व में आए थे। अर्थात ये गुटबंदी धीरे धीरे विश्व के विभिन्न भागों में फैलती चली गई थी। नेक्स्ट है एज ऑफ वर्ल्ड वॉर्स।
समकालीन और आधुनिक इतिहास की एक और महत्वपूर्ण विशेषता यह थी कि इस समय दो महत्वपूर्ण विश्व युद्धों का भी काल रहा था। प्रथम विश्व युद्ध 1914 से 1918 तक और द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 तक रहा था। यह पहले भी पढ़ चुके हैं। यहाँ विशेषता के तौर पर इसलिए इसको एक पॉइंट के रूप में विकसित किया गया है ताकि विद्यार्थी को इस चीज़ को समझने में सरलता महसूस हो सके कि समकालीन जो विश्व इतिहास है या आधुनिक जो विश्व इतिहास है वो इन दो महायुद्धों के कारण भी अत्यधिक प्रभावित हुआ था। जहां एक और इन महायुद्धों में लोकतांत्रिक व्यवस्था को स्थापित करने का प्रयास किया गया था, वहीं दूसरी तरफ जो है इन महायुद्धों के कारण रेस फॉर आर्मामेंट है, या आप कह सकते हैं एक्सट्रीम नेशनलिज्म है, या फिर पॉलिसी ऑफ प्रोटेक्शनिज्म है, इस प्रकार की कई अवधारणाएं भी जो है विकसित हुई थी। इस इन महायुद्धों में विश्व के अधिकतर देशों ने भाग लिया था और इसका प्रभाव लगभग संपूर्ण विश्व पर पड़ा था। इसके कारण भी यह समकालीन इतिहास की एक महत्वपूर्ण विशेषता मानी जाती है। नेक्स्ट है न्यू वर्ल्ड ऑर्डर, यानी नवीन विश्व व्यवस्था। जब प्रथम विश्व युद्ध और द्वितीय विश्व युद्ध हुआ तो उसके पश्चात जो शांति समझौते हुए, उन शांति समझौतों के कारण कई देशों की सीमाएं परिवर्तित हुई, कई देशों की शक्तियों को सीमित कर दिया गया और कई देशों की आकांक्षाओं पर जो है एक प्रकार का प्रतिबंध लगा दिया गया था। जर्मनी को चार भागों में विभक्त किया गया। इसी तरह से इटली को भी जो है वो एक प्रकार के प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात असहाय कर दिया गया था। जापान के ऊपर जो है वो बमबारी करके एशिया में उसे शक्तिहीन कर दिया गया था। तो कहने का मतलब ये हुआ कि एक नवीन विश्व व्यवस्था का विकास हुआ, लोकतांत्रिक मूल्य पर आधारित जो सरकारें हैं उसको स्थापित करने के प्रयास किए गए, जो अधिनायकवाद है, डिक्टेटरशिप है, उसको समाप्त करने के लिए ही ये विश्व युद्ध जो लड़े गए थे, उसके पश्चात ऐसे दौर शुरू हुआ जिससे कि इंपीरियलिज्म, साम्राज्यवाद समाप्त किया गया और साथ में Germany, France, Italy, Russia, Spain आदि देशों की जो सीमाएं हैं उनमें भी कई प्रकार के आमूलचूल परिवर्तन हुए थे। तो इसके कारण एक नवीन विश्व व्यवस्था जो है इन दो विश्व युद्ध के पश्चात जो है विकसित हुई थी। ये समकालीन इतिहास की एक महत्वपूर्ण विशेषता के रूप में उल्लेख किया जा सकता है। नेक्स्ट है ईरा ऑफ कोल्ड वॉर। शीत युद्ध का काल भी 1945 के पश्चात प्रारंभ हुआ, जहां एक तरफ यूएसए विश्व में एक शक्ति के रूप में उभरा था, वहीं रशिया भी जो है वो एक महाशक्ति के रूप में विकसित हो चुका था। इसलिए इन दोनों के मध्य में जो अप्रत्यक्ष या अपरोक्ष जो युद्ध प्रारंभ हुआ, जिसे कि इतिहास में शीत युद्ध के नाम से जाना गया था। यहाँ विश्व दो भागों में बट गया, एक का नेतृत्व रशिया ने किया, दूसरे ग्रुप का नेतृत्व जो है यूएसए ने किया। अर्थात ये अप्रत्यक्ष रूप से डिप्लोमेटिक युद्ध था, डिप्लोमेटिक वॉर था और ये युद्ध कभी भी मैदान पर नहीं लड़ा गया, इसलिए इसे छद्म युद्ध की भी परिभाषा दी गई थी। यह एक विश्व इतिहास की विशेषता के रूप में आप इसका उल्लेख कर सकते हैं, क्योंकि 1945 के पश्चात यह निरंतर चलता रहा और 1990-91 में जब रशिया का डिसइंटीग्रेशन हुआ उसके पश्चात ही यह कोल्ड वॉर जो है समाप्त माना गया था। अर्थात तब केवल अमेरिका ही एक विश्व शक्ति के रूप में विश्व में उभर चुका था और रशिया जो है कमजोर हो चुका था, डिसइंटीग्रेट हो चुका था। नेक्स्ट है इकोनॉमिक क्राइसिस। समकालीन इतिहास के अंदर 1920 के पश्चात और उन्नीस सौ उनतीस तक आर्थिक महामंदी का काल भी रहा और आर्थिक महामंदी एक ऐसी लहर थी 1920 के पश्चात जिसने कि विश्व के अधिकांश देशों को प्रभावित किया था। इंडस्ट्रियलाइजेशन तो हो चुका था और इंडस्ट्रियलाइजेशन के कारण यूरोप में अत्यधिक उत्पादन हो चुका था और उस उत्पादन की खपत करने के लिए उन्हें विश्व में मंडियों की आवश्यकता थी, लेकिन यह इंडस्ट्रियलाइजेशन अन्य महाद्वीपों में भी पहुंच चुका था, इसलिए बाहरी जो मंडियां थी वो यूरोप के माल को खरीदने के लिए तैयार नहीं थी। इसके कारण जो है वो यहाँ पर लोगों के पास जो क्रय शक्ति थी वो कम हो चुकी थी और अमेरिका, यूरोप के जो महाद्वीप थे वो आर्थिक महामंदी की चपेट में बहुत बुरी तरह से आए थे। बैंक जो है दिवालिया घोषित हुए और जो स्टैंडर्ड गोल्ड था जिसके साथ की करेंसी को लिंक किया गया था, कई देशों ने उस स्टैंडर्ड गोल्ड के मार्ग को भी त्याग दिया था। अर्थात यह एक ऐसी व्यवस्था थी जिसके कारण जो आर्थिक नव साम्राज्यवाद है उस आर्थिक नव साम्राज्यवाद को एक पनपने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। अर्थात इकोनॉमिक क्राइसिस भी एक ऐसी विशेषता थी जिसने समकालीन विश्व इतिहास को प्रभावित किया था और उसके पश्चात जो नीतियां आर्थिक क्षेत्र में अपनाई गई थी, जो नीतियां आर्थिक क्षेत्र में लागू की गई थी, उसको भी जो है वो प्रभावित किया। नेक्स्ट है न्यू इंपीरियलिज्म, जो नव साम्राज्यवाद है। जैसे मैंने आपको कहा कि जो यूरोप के अंदर अत्यधिक अत्यधिक औद्योगिकरण हो चुका था और उस औद्योगिकरण के परिणाम स्वरूप ही विश्व के जो अल्प विकसित देश थे या अविकसित देश थे, जिसमें कि अधिकतर एशिया और अफ्रीका महाद्वीप के देश थे, वहां पर अपने उपनिवेश स्थापित करने के लिए इकोनॉमिक गतिविधियों का सहारा लिया गया था, आर्थिक और वाणिज्यिक गतिविधियों का सहारा लिया गया था। इसे जो है वो न्यू इंपीरियलिज्म की संज्ञा दी गई थी। ये एक प्रकार का ऐसा अप्रत्यक्ष नियंत्रण था उन देशों की व्यवस्था के ऊपर, आर्थिक नीतियों के ऊपर, जो कि साम्राज्यवाद के तहत अपना विकास करने के लिए अपनाई गई थी। यूरोप और अमेरिका के अधिकांश देशों ने एशिया और अफ्रीका के देशों पर जो है वो अपने उपनिवेश स्थापित किए, जिसका कि मूल उद्देश्य यही था कि वहाँ से व्यापार और वाणिज्य को लाभ कमाने के उद्देश्य से इन्हें उपनिवेशों को कच्चे माल के लिए और तैयार माल के उपभोक्ता मंडियों के रूप में जो है इस्तेमाल किया जाए। नेक्स्ट है arrival of new global and regional organisation. 1920 में लीग ऑफ नेशंस की स्थापना हुई थी, उसके विषय में भी आप पहले पढ़ चुके हैं। आईएलओ है या 1945 में जो यूएनओ यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन स्थापित हुआ, ये विश्व स्तर की संस्थाएं थी और उन विश्व स्तर की संस्थाओं ने मुख्य रूप से हम ये कह सकते हैं कि तत्कालीन इतिहास को और आधुनिक इतिहास को प्रभावित किया। इन्होंने विश्व में शांति स्थापित करने के लिए और युद्धों को टालने के लिए वार्तालाप के माध्यम से शांति समझौते स्थापित करने में जो है महत्वपूर्ण भूमिकाएं निभाई थी। जब 1945 में यूएनओ स्थापित हुआ था तो उसके पश्चात जो निरंतर मतभेद देशों के मध्य में उभरे थे उन्हें शांति समझौते से हल करने के प्रयास किए गए थे। इसके अतिरिक्त जो क्षेत्रीय संगठन है, जिसमें कि आप सार्क का नाम ले सकते हैं या आप नाटो का नाम ले सकते हैं या आप सीटो का नाम ले सकते हैं, सेंटो का नाम ले सकते हैं, यूरोपियन यूनियन का नाम आप ले सकते हैं, या जो है वो विशेष करके लैटिन अमेरिका के जो संगठन थे उनका नाम लिया जा सकता है। ये ऐसे संगठन थे जो कि जिनका प्रमुख उद्देश्य विश्व में शांति स्थापित करना ही था, यानी युद्धों को टालना था, क्योंकि विश्व दो युद्धों के दंश को झेल चुका था, भविष्य में और युद्ध ना हो इसलिए ये सभी जो रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है या ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन है वो प्रयासरत इसमें थे। ये भी समकालीन विश्व इतिहास की एक महत्वपूर्ण विशेषता के रूप में उल्लेखित किया जा सकता है। नेक्स्ट है age of information and fast communication, यानी बीसवीं जो शताब्दी थी उस शताब्दी में हम ये कह सकते हैं कि यह सूचना की शताब्दी थी या कम्युनिकेशन की शताब्दी थी, संचार की शताब्दी थी। टेलीफोन, टेलीग्राफ, टेलीग्राम जैसी सुविधाएं विकसित हो चुकी थी, जिससे कि विश्व एक विलेज के रूप में परिवर्तित हो चुका था। अब इंटरनेट के माध्यम से, मोबाइल या टेलीफोन के माध्यम से सूचनाओं का आदान प्रदान जो है वो बहुत महत्वपूर्ण हो चुका था। अर्थात एक सूचना द्रुत गति से, तीव्र गति से जो है वो विश्व के विभिन्न भागों में पहुंच रही थी। अर्थात समकालीन इतिहास के ऊपर एक महत्वपूर्ण प्रभाव ये रहा कि अब घटनाओं का उल्लेख करना अत्यंत सरल हो गया, घटनाओं को प्रचारित प्रसारित करना अत्यंत सरल हो गया। यह भी एक महत्वपूर्ण विशेषता मानी जा सकती है। जो असाइनमेंट्स है आपकी आज के लिए, explain the main characteristics of modern and contemporary history in about 500 words. 500 शब्दों में जो विशेषताएं आधुनिक और समकालीन विश्व इतिहास की मैंने आपको पढ़ाई, उसका 500 शब्दों में उल्लेख करना है। So have a nice day and have a good day. Thank you very much.